हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी ज्ञान पे। तो जैसे कि आपने बिल्कुल सही सुना, आज से आपकी University of Kota यानी कोटा विश्वविद्यालय के 2023 से 2024 के यहाँ पर आपके ऑनलाइन एडमिशन की प्रक्रिया आज से शुरू हो चुकी है। तो जो भी स्टूडेंट्स University of Kota यानी कोटा विश्वविद्यालय के कैंपस से आप UG PG कोर्सेज करना चाहते हैं और भी कई कोर्सेज करना चाहते हैं, जो अभी हम आपको बताएंगे कौन कौन से कोर्सेज आप University of Kota से कर सकते हैं, तो इनमें से कोई से भी कोर्सेज आप करना चाहते हैं तो उनके ऑनलाइन एडमिशन की प्रक्रिया स्टार्ट हो चुकी है। तो इसकी फीस कितने होने वाली है, प्रक्रिया क्या होने वाली है, कब लास्ट डेट है, मेरिट लिस्ट कब जारी की जाएगी, तो इस पूरे टॉपिक्स में हम इस वीडियो में यहाँ पर बात करने वाले। तो आप पेशेंस बना के इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। और जैसा कि जब मैं आपके लिए यहाँ पर ये वीडियो बना रहा हूँ, तो जैसा कि आप सबको पता ही है कि राजस्थान में जितने भी यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज है, तो जो भी गवर्नमेंट कॉलेज से स्टूडेंट्स UG कोर्सेज करना चाहते हैं तो उनके गवर्नमेंट कॉलेज के भी यहाँ पर एक, आपके एडमिशन फॉर्म शुरू हो गए हैं, आप सबको पता ही है, उनके अभी भी यहाँ पर फॉर्म आपके चल रहे हैं। तो जो स्टूडेंट्स यहाँ पर UG कोर्सेज करना चाहते हैं गवर्नमेंट कॉलेज से, तो उनके अभी एग्जाम उनके एडमिशन फॉर्म चल रहे हैं, तो आप जाके भर सकते हैं। और जो स्टूडेंट्स यहाँ पर University of Kota के कैंपस से आप अगर UG PG कोर्सेज या और भी कोर्सेज करना चाहते हैं तो उनके भी यहाँ पर आज से University of Kota ने एडमिशन फॉर्म शुरू कर दिए हैं। तो इस वीडियो में हम इसके ऊपर पूरा बात करने वाले हैं, तो आप इसे पूरा पेशेंस बना के एंड तक जरूर देखिएगा। तो जैसा कि हम यहाँ पर देखते हैं कि कौन कौन से कोर्सेज आप कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे बैचलर ऑफ फार्मेसी है, यहाँ पर यहाँ पर इंटेक यहाँ पर सिक्सटी है इसमें, और एट सेमेस्टर में यहाँ पर ये होगा। और यहाँ पर अगर आप इनके बारे में कोई और यहाँ पर जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं इस कोर्सेज से, तो आप यहाँ पर इस नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आप देखेंगे जो भी स्टूडेंट्स बीएससी ऑनर्स कोर्सेज करना चाहते हैं फिजिक्स से, तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर इतने यहाँ पर आपके इंटेक होने वाले वो छः सेमेस्टर में ये कोर्स होगा। और यहाँ पर आप देखेंगे जो भी स्टूडेंट्स बीएससी UG कोर्सेज करना चाहते हैं, बीएससी में अगर वो मैथ्स के स्टूडेंट्स है तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके छः सेमेस्टर होंगे और इतनी यहाँ पर इंटेक है। उसके बाद में यहाँ पर बात करेंगे जो भी स्टूडेंट्स बायोलॉजी के स्टूडेंट्स है, तो यहाँ पर आप देखेंगे इतने सेमेस्टर में ये होने वाले और आप इस नंबर पर कॉल करके इन कोर्सेज के बारे में जानकारी ले सकते हैं। और ये सभी कोर्सेज है जैसे एमएससी फिजिक्स से आप कर सकते हैं, फोर्थ सेमेस्टर में होगा, लगभग दो साल का होने वाला है। और आप देखेंगे ये एमएससी केमिस्ट्री से आप कर सकते हैं, ठीक है, इसमें भी फोर्थ सेमेस्टर हो गया, आप सबको पता है एक साल में दो सेमेस्टर होते हैं, उस हिसाब से आप एमएससी मैथमेटिक्स से कर सकते हैं University of Kota के कैंपस से, एमएससी बॉटनी में, एमएससी जूलॉजी में, और भी यहाँ पर आप काफ़ी कोर्सेज देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर बायोटेक्नोलॉजी एमएससी में, माइक्रोबायोलॉजी है, और भी यहाँ पर कई कोर्सेज दे रखे हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख पाएंगे एमएससी और एमए आप ज्योग्राफी से कर सकते हैं, यहाँ पर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से कर सकते हैं, एमए इकोनॉमिक्स से कर सकते हैं, एमए हिस्ट्री से कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर कितने सेमेस्टर हो गए वो भी यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर कितने इंटेक है वो भी यहाँ पर आपके लिखा हुआ है। और भी यहाँ पर कई चीज़ें यहाँ पर है, देखिएगा आप कि एमए ड्राइंग पेंटिंग से करना चाहते हैं, एमए इंडियन म्यूजिक से, एमए हिंदी में, एमए इंग्लिश में, और अगर आप मास्टर ऑफ कॉमर्स यानी एमकॉम करना चाहते हैं अकाउंट एंड फाइनेंस से, अगर आप एमकॉम करना चाहते हैं बिजनेस से, तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं यहाँ पर आप एमबीए करना चाहते हैं, तो ये जो भी यहाँ पर कोर्सेज हैं यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर सीटें हैं। साथ में यहाँ पर आपके ये कितने सेमेस्टर होने वाले वो भी यहाँ पर लिखे हुए और भी यहाँ पर आप ये कोर्सेज देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी स्टूडेंट्स इन कोर्सेज से यहाँ पर आप करना चाहते हैं UG PG या और भी कोर्सेज, तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। और इतनी यहाँ पर सीटें लिखी हुई है, साथ में सेमेस्टर भी है, और आप और भी जानकारी इन नंबर पर कॉल करके यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं। तो आप बात करते हैं कि यहाँ पर जो एडमिशन फॉर्म है वो कब से यहाँ पर चालू होने वाले। एक बात मैं आपको बता दूँ, ये एडमिशन फॉर्म है, ये एग्जाम फॉर्म नहीं है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स ने पिछली बार भी कमेंट करा था जब मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया था पिछले साल, तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स के कंफ्यूजन था कि सर ये क्या एग्जाम फॉर्म के लिए यहाँ पर ये नोटिफिकेशन है? जी नहीं, जो भी स्टूडेंट्स University of Kota के कैंपस से अगर आप UG PG या जितने भी यहाँ पर कोर्सेज बताए अगर वो आप करना चाहते हैं तो उसके एडमिशन के यहाँ पर ये फॉर्म है। और अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज इनसे करना चाहते हैं तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज के यहाँ पर आपको फॉर्म भरने होते हैं, जैसे कि अभी उसकी प्रक्रिया चल भी रही है। ठीक है, आइए पर हमने हमने यहाँ पर आपके लिए क्लियर कर दिया। जैसे कि यहाँ पर आप देखिएगा कि एडमिशन फॉर्म यहाँ पर कब से स्टार्ट है, तो पाँच जुलाई यानी आज मैं आपके लिए यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ, तो आज से आपकी ये एडमिशन फॉर्म शुरू हो चुके हैं। इसकी लास्ट डेट क्या होने वाली है, तो यहाँ पर इकतीस जुलाई यहाँ पर इसकी आपकी लास्ट डेट होने वाली है, तो आप इकतीस जुलाई तक फॉर्म भर सकते हैं। आप लास्ट डेट का इंतजार मत कीजिएगा कि डेट आगे बढ़ेगी, क्योंकि इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम रहती है, इसलिए आप लास्ट डेट का इंतजार मत कीजिएगा और आप इकतीस जुलाई तक ही यहाँ पर आप फॉर्म भर दीजिएगा इससे पहले पहले। उसके बाद में जो यहाँ पर आपकी मेरिट और वेटिंग लिस्ट कब जारी की जाएगी, तो पाँच अगस्त को आपकी मेरिट और वेटिंग लिस्ट जारी की जाएगी। ओके, और यहाँ पर आप देखेंगे उसके बाद में यहाँ पर आपकी जब फीस डिपॉजिट कर दी जाएगी, जिन भी स्टूडेंट्स का मेरिट और वेटिंग लिस्ट में आएगा उनमें से जब स्टूडेंट्स से फीस जमा कर देंगे, तो जो भी स्टूडेंट्स फीस जमा कर दें कर देंगे तो उसके बाद में जो फाइनल लिस्ट जारी की जाएगी, आपकी मेरिट फर्स्ट मेरिट और वेटिंग लिस्ट जारी की जाएगी, वो सात और ग्यारह अगस्त के बीच में यहाँ पर आपकी जारी कर दी जाएगी। उसके बाद हम बात करें तो आपकी जो क्लासेस है वो कब से शुरू हो जाएंगी, तो फोर्टीन अगस्त से यहाँ पर आपकी क्लासेस भी शुरू हो जाएगी। और आप सबको पता ही कि मेरिट लिस्ट किस आधार पर होती है। अगर आप यहाँ पर यूजी कोर्सेज कर रहे हैं जैसे B A, B com, B S C या और भी यहाँ पर बैचलर कोर्सेज कर रहे हैं, तो आप सबको पता है कि आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो आपकी ट्वेल्थ की परसेंट के आधार पर बनेगी। और अगर अगर आप पीजी कोर्सेज कर रहे हैं जैसे एम ए, एम कॉम और एम एस सी और भी यहाँ पर पीजी कोर्सेज है, तो उसमें आपकी यूजी की जितनी भी परसेंटेज बनी है आपकी जिस सब्जेक्ट में आप करना चाहते हैं, जैसे कि मान लीजिए अगर आप फिजिक्स से आप एमएससी करना चाहते हैं तो आपकी यूजी यानी आपके बीएससी में टोटल आपकी फिजिक्स सब्जेक्ट में कितनी आपकी परसेंटेज बनी, तो उसके आधार पर यहाँ पर आपकी मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग रहेगी। अगर आप एमएससी मैथ्स में करना चाहते हैं तो आपकी यूजी कोर्सेज यानी बीएससी बीएससी में आपके मैथ्स सब्जेक्ट में टोटल तीनों ईयर को मिला के आपकी कितनी परसेंटेज बनी उस आधार पर आपकी मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। I hope आपने मेरिट लिस्ट से रिलेटेड भी आपके डाउट यहाँ पर क्लियर कर दिए। और अगर आप यूजी कोर्सेज कर रहे हैं तो आपकी ट्वेल्थ के आधार पर यहाँ पर आपकी मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। और यहाँ पर आपकी ये डेट थी। अब बात करते हैं हम यहाँ पर कि फीस कितनी रहने वाली, जो कि ज़्यादातर स्टूडेंट्स के हमारे पास कमेंट आते हैं। तो आइए अब इस पर हम यहाँ पर बात करते हैं।
तो जैसे कि यहाँ पर आप ये एडमिशन पॉलिसी यहाँ पर पूरी देख सकते हैं, जिसमें आपको सारी जानकारी देखने को मिल जाएगी कि इसमें फ़ीस कितनी रहने वाली है, टोटल फीस यहाँ पर कितनी होगी। ओके, तो इसमें पूरी आपको जानकारी देखने को मिल जाएगी और क्या-क्या क्वालिफिकेशन है वो भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। तो जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट है आपकी बी फार्मा की है, यहाँ पर कितनी सीट है और यहाँ पर कितने सेमेस्टर होने वाले हैं, फोर ईयर का ये कोर्स होगा और एट सेमेस्टर में होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और क्वालिफिकेशन कितनी यहाँ पर होगी, तो यहाँ पर आप ये पूरी क्वालिफिकेशन पढ़ सकते हैं कि कितनी परसेंटेज आपको इसमें रिक्वायरमेंट होने वाली है, ठीक है, ये पूरी है। और यहाँ पर फीस कितनी है वो भी यहाँ पर लिखी हुई है, पर एनम है यानी पर ईयर यहाँ पर ये फीस होने वाली है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ पर आपके नेक्स्ट दिखाई रही है आपको, यहाँ पर जो भी स्टूडेंट्स बीएससी ऑनर्स करना चाहते हैं फिजिक्स से, तो यहाँ पर आपकी क्वालिफिकेशन यहाँ पर ये लिखी हुई है और यहाँ पर ये फीस है, यहाँ पर आप देखिएगा। और कितनी परसेंटेज चाहिए, तो यहाँ पर आप देखिएगा कि जनरल कैटेगरी में मिनिमम 55% होनी चाहिए और बाकी कैटेगरी में यहाँ पर मिनिमम पास यहाँ पर होना चाहिए, तो ठीक है, यहाँ पर ये लिखा हुआ है। और भी यहाँ पर ये पूरी क्वालिफिकेशन यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। जो भी स्टूडेंट्स बीएससी करना चाहते हैं मैथमेटिक्स से, तो यहाँ पर मैथमेटिक्स ग्रुप जैसे कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स, यहाँ पर जो मैथमेटिक्स ग्रुप होता है तो बीएससी में, तो आप यहाँ पर देखेंगे इतने छः सेमेस्टर होने वाले, तीन ईयर का कोर्स होने वाला है, इतनी यहाँ पर आपकी इंटेक यानी सीट है। और यहाँ पर ये क्वालिफिकेशन है कि जनरल कैटेगरी को मिनिमम 48% होनी चाहिए और यहाँ पर अदर कैटेगरी के मिनिमम पास मार्क्स होने चाहिए। और यहाँ पर आपकी एनुअल फीस यहाँ पर लिखी हुई है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। ओके, उसके बाद में यहाँ पर ये बीएससी जो भी स्टूडेंट्स बायोलॉजी ग्रुप से करना चाहते हैं, जैसे बॉटनी, जूलॉजी और आपकी केमिस्ट्री, तो यहाँ पर आपके इतने सेमेस्टर होने वाले, तीन ईयर का कोर्स होने वाले, इतनी परसेंटेज आपको चाहिए ट्वेल्थ में, और ये यहाँ पर इतनी फीस आपकी होने वाली है पर एनम। ओके, और भी यहाँ पर आप सभी कोर्सेज की देख सकते हैं, हम यहाँ पर आपको पूरी लिस्ट बता देते हैं जिससे आप अच्छी तरह से देख पाएंगे। यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ पर ये पूरे जितने भी कोर्सेस हैं यहाँ पर जो आप यूजी यहाँ पर आप यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा से कर सकते हो, उन सब के बारे में लिखा हुआ है। और यहाँ पर आप देखेंगे शॉर्ट फॉर्म में यहाँ पर फीस लिखी हुई है कि जो भी यहाँ पर आप देखिए पहले बी फार्मा की फीस है, तो जो भी स्टूडेंट्स पिछले साल के स्टूडेंट्स है, जो ओल्ड स्टूडेंट्स है जिन्होंने 2022-2023 में एडमिशन लिया तो, तो उनकी यहाँ पर एनुअल फीस यहाँ पर आप देखेंगे इतनी है। और जो भी स्टूडेंट्स अब एडमिशन लेंगे 2023 और 2024 में, तो उनकी फीस यहाँ पर इतनी रहने वाली है। यहाँ पर आप देखेंगे ये बी फार्मा की है। और यहाँ पर जो भी यहाँ पर आप देखेंगे B S C honours physics की यहाँ पर इतनी सोलह हज़ार फीस होने वाली, जो भी अभी न्यू एडमिशन लेंगे। और यहाँ पर आप देखेंगे बीएससी मैथमेटिक्स ग्रुप से जो स्टूडेंट्स करना चाहते हैं यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स से, तो उनकी यहाँ पर पर एनम यानी पर ईयर यहाँ पर आपकी इतनी सोलह हज़ार फीस होने वाली है। और अभी ये टोटल फीस नहीं है क्योंकि इसमें और भी फीस आपकी ऐड होने वाली है, अभी हम बताएंगे कौन कौन सी फीस इसमें ऐड होगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बायोलॉजी स्टूडेंट्स की यहाँ पर इतनी फीस होने वाली है। एमएससी फिजिक्स से अगर आप करना चाहते हैं तो यहाँ पर सेवनटीन थाउजेंड होने वाली है। एमएससी केमिस्ट्री से करना चाहते हैं तो सेवनटीन थाउजेंड, एमएससी मैथमेटिक्स या एमए मैथमेटिक्स से करना चाहते हैं तो ट्वेल्व थाउजेंड। और अभी इसमें और भी फीस ऐड होंगी, कौन कौन से अभी हम आपको बताएंगे। एमएससी बॉटनी से करना चाहते हैं तो सेवनटीन थाउजेंड, और भी यहाँ पर आप देखिएगा ये सभी कोर्सेज़ की यहाँ पर आपको फीस देखने को मिल जाएंगी। एमएससी जूलॉजी की सेवनटीन थाउजेंड, तो यहाँ पर आप ये पूरी देख सकते हैं। यहाँ पर एमए की भी फीस यहाँ पर दिख रही है कि एमएससी हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, इन सब की भी यहाँ पर ये फीस लिखी हुई है, जो कि पर एनम यानी पर ईयर आपकी ये फीस होने वाली है। उसके बाद ये आपकी कोर्स फीस थी जो अभी हमने आपको बताई। अब इसमें कुछ और फीस है यहाँ पर आपकी ऐड होगी, जैसे कि आपके लोकल फंड है वो भी ऐड होगा। तो यहाँ पर आप देखिएगा ये पूरा लोकल फंड लिखा हुआ है कि कितना है यहाँ पर, यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये लोकल फंड भी इसमें ऐड होगा। अभी हमने आपको जितनी फीस बताई उसमें पंद्रह सौ रुपये और ऐड होंगे। साथ में यहाँ पर आपकी वन टाइम डिपॉजिट फीस भी यहाँ पर जमा होगी जो कि पाँच सौ रुपये होने वाली है। आप यहाँ पर देखिएगा कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि टोटल फीस यहाँ पर टोटल कितनी होगी। ये तो आपकी कोर्स फीस जो मैंने आपको शुरुआत में बताई थी अभी लिस्ट में, उसके बाद में आपका लोकल फंड जो कि पंद्रह सौ रुपये होने वाला है, और यहाँ पर आपकी ये वाली मनी जो कि आपकी पंद्रह सौ रुपये होने वाली है। तो ये टोटल फीस है, यहाँ पर आप ऐड कर लीजिएगा आपके कोर्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर ये, ये पूरी आपकी फीस होने वाली है जो कि पर एनम यहाँ पर होती है, ठीक है। और यहाँ पर ये पूरी लिखा हुआ है कि इस प्रकार से आपको फॉर्म भरना है, तो उसके पूरे यहाँ पर गाइडलाइन लिखी हुई है जिसे आप पढ़ सकते हैं। और ये जो आपको पीडीएफ है आप यहाँ पर यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा की ऑफिशियल वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर तभी आपको नहीं मिलती है तो जो आप हमारा चैनल है, ये टेलीग्राम चैनल है, आपको मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल है हमारा AR STUDY GYAN के नाम से, तो वहाँ पर भी हम यहाँ पर ये पूरी पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवा देंगे। वहाँ पर आप जाके इसे अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं। इसके लिए आप जो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो आप इसे पूरी गाइडलाइन को अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं। यहाँ पर पूरी अच्छी तरह लिखा हुआ है, तभी आप यहाँ पर फॉर्म भर दीजिएगा, पहले इसे अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा। अगर तभी आपके कोई डाउट हो आपके एडमिशन फॉर्म से रिलेटेड, तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और हम उसका रिप्लाई जरूर करेंगे, उसके ऊपर सेपरेट वीडियो बना देंगे। और आज के वीडियो कैसा लगा सभी स्टूडेंट को कमेंट करके जरूर बताना, उस वीडियो को लाइक करना ना भूले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।